So the question is, a cricket player catches a ball of mass 120 gram moving with 25 meter per second speed. If the catching process is completed in, in 0.1 second, then the magnitude of force exerted by ball on the hand of player will be in. ठीक है, ऐसा यूनिट में आंसर है। तो ये चार ऑप्शन दिए हैं आपको। तो सिंपल सी बात है भैया, जब बॉल किसी स्पीड से आ रही होगी तो प्लेयर ने उसको कैच किया, यानी जब बॉल किसी स्पीड से आ रही होगी प्लेयर कैच करेगा तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, फटाफट जीरो। उस स्पीड को जीरो होने में टाइम कितना दिया क्वेश्चन में, 0.1 सेकेंड। तो बहुत ही बेसिक अपना जो बेसिक फॉर्मूला होता है F is equal to M A, इसी को लगा हमारा आंसर आ जाएगा। मास भी दिया हुआ है, एक्सेलरेशन हो जाएगा आपका v minus u divide by T. ठीक है, तो F is equal to mass कितना दिया है बेटा बॉल का, 120 ग्राम। अब इसको 120 नहीं लिखेंगे भाई, 120 डिवाइड बाई 1000 लिखेंगे, क्योंकि सब कुछ हमारा आंसर ऐसा यूनिट में होता है। ठीक है, फाइनल वेलोसिटी तो कितना हो जाएगा बेटा, जीरो माइनस इनिशियल वेलोसिटी कितना हो जाएगा आपका 25 मीटर पर सेकेंड। टाइम कितना लग रहा है, 0.1। ठीक है, और आपको जो क्वेश्चन है उसमें मैग्नीट्यूड पूछा है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, मैग्नीट्यूड, यानी अगर ये नेगेटिव भी आएगा आंसर तो उसको हम क्या कर देंगे, पॉजिटिव कर देंगे। एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, तो ये बच्चा बारह बटे सौ, ठीक है, ये हो जाएगा आपका 25, माइनस में हटा देता हूँ 0.1, पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर 10 आ जाएगा। ये एक जीरो से एक जीरो फिर से चला गया, ये 25 गया 5 से 5 टाइम्स, और ये जाएगा बेटा आपका 2 टाइम्स, 2 से 12 गया 6 बार, 6 5 जाएगा आपका 30 न्यूटन। कितना आंसर आ जाएगा, 30 न्यूटन, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, so the question is, a body of mass 4 kg experiences two forces F1 vector 5i cap plus 8j cap plus 7k cap and F2 vector 3i cap minus 4j cap minus 3k cap. The acceleration acting on the body is. Option भी आपके किसमें है, वेक्टर फॉर्म में ही है। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बोर्ड लेवल का क्वेश्चन है। चलिए, और इसमें बस एक चीज़ है कि इसमें आपको दिया नहीं है कि ये दोनों फोर्स किसी बॉडी पर एक ही डायरेक्शन में लग रहे हैं या ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहे हैं या परपेंडिकुलर लग रहे हैं। तो हम तो क्या करेंगे भैया, कम से कम सेम डायरेक्शन और ऑपोजिट डायरेक्शन तो चेक करेंगे। जब दोनों फोर्स, दो वेक्टर क्वांटिटी सेम डायरेक्शन में होते हैं तो नेट फोर्स तो क्या होता है बेटा, दोनों जुड़ जाते हैं, मतलब एल्जेब्रिकली ही जुड़, जुड़ जाते हैं, और ऑपोजिट होते तो एल्जेब्रिकली सब्ट्रैक्ट हो जाते हैं। सिंपल सी बात है। तो हम मान के चलते हैं बेटा सेम डायरेक्शन में है, एफ वन और एफ टू दोनों किसमें है, सेम डायरेक्शन में है, तो नेट फोर्स कितना हो जाएगा भैया हमारा, दोनों को जोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा एट आई कैप, ये हो जाएगा फोर जे कैप, और ये हो जाएगा आपका प्लस फोर के कैप। ठीक है, अगर मुझे एक्सेलरेशन निकालना है बेटा तो वो हो जाएगा हमारा फोर्स डिवाइड बाई मास, तो net force divide by mass, तो इसमें डिवाइड बाई क्या करना है हमें, 4, तो 4 का डिवाइड सभी जगह करो तो ये हो जाएगा two I cap plus J cap plus K cap. अब इसको आप ऑप्शन में चेक कीजिए, अगर ये मिलता है तो ठीक है, नहीं तो फिर ऑपोजिट वाला करते हैं, two I cap plus J cap plus K cap, option number C में, यानी आपका सी ही करेक्ट हो जाएगा। अब मान लीजिए भैया ऑपोजिट डायरेक्शन में दे दिया होता, एक फोर्स ऐसे और एक फोर्स ऐसे दिया होता, तो हम नेट फोर्स कैसे निकालेंगे भाई, जो बड़ा फोर्स होगा उसमें से हम छोटा घटा देंगे, तो बड़ा यही दिखाई दे रहा है, तो ये हो जाएगा आपका two I cap इसमें से इसको घटाना है भैया तो ये जुड़ जाएगा इस बार, तो plus twelve J cap plus ten K cap. तो भैया एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, फिर से एफ डिवाइड बाई एम कीजिए तो टू डिवाइड बाई फोर ये हो जाएगा I cap divide by two plus four यानी थ्री जे कैप, फिर, अ, फोर किया तो कितना हो जाएगा बेटा आपका टू पॉइंट फाइव के कैप। बात समझ में आई? मगर ये ऑप्शन आपको कहीं भी मैच नहीं करेगा, ठीक है। कम से कम आईआईटी को इस एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड पूछ लेना चाहिए था। अगर एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड पूछा जाता तो कैसे निकालते बेटा, इसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा आपका रूट जो आई कैप के साथ होता है उसका स्क्वायर, जे कैप के साथ होता है उसका स्क्वायर, के कैप के साथ होता है उसका स्क्वायर, यानी हो जाएगा two square plus one square plus one square, तो ये हो जाएगा बेटा four plus one plus one root six, ठीक है। अच्छा, अगर यहाँ पर माइनस होता, यहाँ पर माइनस होता तो यहाँ पर माइनस नहीं होता भाई। यहाँ पर बहुत सारे बच्चों का सोचना है कि यहाँ माइनस होगा तो यहाँ पर two square minus one square हो जाएगा, नहीं, it is plus one and minus one का होल स्क्वायर होता, यानी आंसर फिर भी आपका छः ही आता, रूट सिक्स ही आता, ठीक है। So the question is, consider a block and trolley system as shown in figure. If the coefficient of kinetic friction between the trolley and the surface is 0.04, the acceleration of the system is in meter per second square. यानी आपको एक्सेलरेशन निकालना है और बाकी सब चीज़ें उसमें जो भी दिए वो आप पढ़ लीजिएगा। सिंपल सी बात है बेटा, इसमें मैं पहले बता दूं आपको शॉर्ट ट्रिक नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? दो कारण है। पहला तो इसमें फ्रिक्शन आ रहा है, जहां फ्रिक्शन आ रहा हो भैया वहां पर इक्वेशन बना के ही काम करो तो सबसे बढ़िया रहता है। दूसरी बात, जो आप शॉर्ट ट्रिक की बात कर रहे हैं, net pushing mass into G divide by net mass, वो कब लगता है? जब दोनों मासेस जो है वो कुछ इस प्रकार से हो, है ना, एक मास इधर हो एक मास इधर हो, इस कंडीशन में आपका वो वाला ट्रिक लग सकता है, अदर कंडीशन में वो आपका ट्रिक नहीं लग सकता। उसके लिए मैं एक अलग ट्रिक बनाया हूँ, वो आपका वहाँ पर लग सकता है, मगर वो वाला ट्रिक भी आप यहाँ नहीं लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन आ चुका है। फ्रिक्शन के टाइम पे आपको इक्वेशन ही यूज़ करना है, सिंपल सी बात ये है, ठीक है। तो भैया सरफेस कितना है बेटा, 0.04 है, ये तो हम यहाँ लिख देते हैं क्वेश्चन में जो भी दिया हुआ है। आपको निकालना है acceleration of the body, simple सी बात है भाई। तो ये 60 न्यूटन है, ये किसी एक्सेलरेशन नीचे जा रहा होगा ए से, तो यहाँ पर टेंशन टी क्रिएट होगा, वही टेंशन भैया यहाँ पर इस प्रकार से आएगा और यहाँ पर इसी प्रकार से आएगा। इसी टेंशन की वजह से नीचे जा रहा होगा, तो जितना एक्सेलरेशन से ये नीचे जाएगा उतने ही एक्सेलरेशन से ये आगे बढ़ेगा, सिंपल सी बात है। अब दोनों का बस इक्वेशन दिखा दो। यहाँ पर बात कर लेते हैं तो बेटा एक्सेलरेशन नीचे की तरफ जा रहा है, यानी ये वाला फोर्स बड़ा होगा, ये वाला फोर्स छोटा होगा। तो इक्वेशन होता है आपका bigger force minus smaller force is equal to mass into acceleration. तो बिगर फोर्स हो गया आपका 60 minus T is equal to 6 into A, ये हो जाएगी आपकी क्वेश्चन नंबर 1। अब 20 के जी की बात कर लेते हैं बेटा, तो 20 के जी का इक्वेशन, एक्सेलरेशन इधर की तरफ है तो टेंशन फोर्स बड़ा हो गया, फ्रिक्शन फोर्स आपका छोटा हो गया, तो क्या हो जाएगा आपका T minus F K is equal to 20 into A, ठीक है, ये हो जाएगी आपकी क्वेश्चन नंबर 2।
दोनों को जोड़ दो भैया, क्योंकि ये माइनस में है ये प्लस में है, दोनों को जोड़ा तो ये खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा sixty minus F K is equal to twenty six A, sorry मैं इसको एटी करने वाला था, इट इज़ ट्वेंटी सिक्स ए। अब यहाँ पर एफ के की वैल्यू क्या होगी, तो भाई फ्रिक्शन का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, म्यू इंटू एन, ठीक है। तो फ्रिक्शन होता है बेटा आपका म्यू इंटू एन, म्यू की वैल्यू क्वेश्चन में जीरो पॉइंट जीरो फोर दे रखा है। नॉर्मल फोर्स इस केस में क्या होगा, ये सरफेस नॉर्मल फोर्स ऊपर लगाएगा, तो ये नॉर्मल फोर्स को कौन इक्वेट कर रहा है बेटा, एम जी, यानी ट्वेंटी जी, ठीक है। तो ये हो जाएगा ट्वेंटी जी। जी की वैल्यू दे रखी है क्वेश्चन में, नहीं दे रखा भाई, जी का कोई वैल्यू नहीं दे रखा है, मगर यहाँ पर समझिए आप, जब सिक्स के जी का सिक्सटी लिखा है तो जी की वैल्यू टेन ही होगी, है ना। बेसिक आइडिया लगा सकते हैं, जब सिक्स के जी का एम जी सिक्सटी है तो यहाँ पर भी जी की वैल्यू टेन ही रखी जाएगी। पॉइंट हटाएंगे तो नीचे दो जीरो आ जाएंगे, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया तो फोर टू हो गया आपका एट, ठीक है। नहीं दिया तो यहीं से आइडिया लगाएंगे, तो बस इसमें वैल्यू रख दो, तो sixty minus eight is equal to twenty six A, तो सिक्सटी माइनस एट कितना हो गया बेटा आपका, फिफ्टी टू, तो fifty two is equal to twenty six A, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, fifty two divide by twenty six, ये तो इसका डबल ही होता है, यानी एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा आपका टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसके चार ऑप्शन थे बेटा, three four to one point two, तो आप आंसर क्या आएगा टू, ठीक है। So the question is, a block of mass five kg is placed on a rough inclined surface as shown in figure. If F one is the force required to just move the block up the inclined plane and F two is the force required to just prevent the block from sliding down, then the value of F one minus F two. G की वैल्यू आपको टेन लेना है। तो डायग्राम आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये कोई इंक्लाइंड प्लेन है जिसका ये जो थीटा है ये एंगल थर्टी डिग्री है, यहाँ पर कोई ब्लॉक है वो फाइव के जी का है और यहाँ पर जो सरफेस है उसका म्यू दिया हुआ है जीरो पॉइंट वन, यानी कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है। तो बेसिक कंसेप्ट आपको पता होगा बेटा, इसके जो एम जी लगने वाला है इस ब्लॉक पर उसके कंपोनेंट का तो पता है ना। अगर मान लीजिए एंगल थीटा है और यहाँ पर कोई एम मास का ब्लॉक रखा हुआ है तो एम जी किधर की तरफ लगेगा, नीचे की तरफ। तो अगर ये थीटा है तो ये कितना है नाइन्टी, तो ये वाला एंगल कितना होगा नाइन्टी माइनस थीटा। अगर मैं इसके सरफेस के परपेंडिकुलर ऐसे करूं तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा फिर से थीटा, क्योंकि ये नाइन्टी डिग्री है ना। तो इधर कितना हो जाएगा एम जी का कंपोनेंट एम जी कॉस थीटा, जिधर जिस एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनता है उसके साथ कॉस थीटा वाला टर्म जाता है। तो इधर कौन सा कंपोनेंट बन जाएगा इसके perpendicular M G sine theta. बात समझ में आ गई। इस सरफेस के नॉर्मल फोर्स हमेशा इधर की तरफ लगता है, यानी ये नॉर्मल फोर्स किसके बराबर हो जाएगा आपका एम जी कॉस थीटा के बराबर हो जाएगा। ये बेसिक नॉलेज आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं हम फर्स्ट केस की। तो फर्स्ट केस में क्या कर रहे हैं हम, इसको ऊपर धकेल रहे हैं। अगर मैं इसको ऊपर धकेलूंगा तो ये ऊपर मोशन करने लगेगा, अगर मैं इसको ऊपर धकेलूंगा तो ये ऊपर मोशन करने लगेगा। तो भैया जब ये ऊपर मोशन करेगा तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, नीचे की तरफ, क्योंकि friction always opposes relative motion. तो मैं इसको ऊपर धकेलना चाहता हूं तो फ्रिक्शन नीचे की तरफ लगेगा। क्लियर हुई बात? यानी मैं एफ वन जो फोर्स है एफ वन फोर्स जो है वो ऊपर की तरफ लगा रहा हूँ, तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, नीचे की तरफ। फ्रिक्शन किधर लगेगा, नीचे की तरफ। क्लियर है? काइनेटिक होगा, हम तो एज की बात करेंगे। और एक एक ऑलरेडी एक फोर्स तो इसका जो एम जी कंपोनेंट है वो तो इधर लग ही रहा है ना, तो ये एम जी साइन थीटा ये तो ऑलवेज लगेगा ही लगेगा। यानी अगर मैं बिल्कुल एज की बात करूं, मिनिमम फोर्स कितना चाहिए मुझे, तो वो फोर्स की अगर मैं बात करूं तो वो इन दोनों फोर्स के बराबर होगा, क्योंकि ये फोर्स उधर की तरफ है, ये दोनों फोर्स इधर की तरफ है, तो एक दूसरे को बैलेंस करेंगे तभी तो काम बनेगा ना। तो एफ वन की वैल्यू क्या होगी आपकी, ये हो जाएगी M G sine theta plus F. इसमें कोई डाउट किसी को नहीं। फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला होता है बेटा म्यू एन, फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला होता है म्यू एन, म्यू की वैल्यू दे रखी है और एन, एन हमने भी बताया एम जी कोस थीटा के बराबर होता है। तो एफ वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एम जी, एम कितना है फाइव और जी आपको क्वेश्चन में टेन लेना है, तो ये हो जाएगा fifty. Sine thirty, sine thirty कितना होता है बेटा आपका वन बाई टू प्लस, है ना, बेसिक है, याद रहना चाहिए। म्यू की वैल्यू हो जाएगी जीरो पॉइंट वन, एम जी फिर से फिफ्टी हो जाएगा, और कॉस थर्टी, भाई एन कितना होगा, एम जी कॉस थीटा होगा ना, तो कॉस थर्टी कितना होता है बेटा root three divide by two, ठीक है। ये पॉइंट हटाया तो नीचे दस आएगा, ये एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगी, ये दो से पचास जाएगा आपका पच्चीस बार, यानी एफ वन हो जाएगा आपका twenty five plus two point five root three, भाई ये पाँच से जो दो से पाँच है ना ढाई बार जाता है, क्लियर होगी। तो एफ वन की वैल्यू तो ये आ चुकी है, अब बस एफ टू की वैल्यू निकालना है। तो एफ टू कब कब लग रहा है भैया, जब ये ब्लॉक नीचे आ रहा होगा ना, तो इसको सिर्फ रोके रखने के लिए एफ टू लगाया मैंने, ठीक है। तो एफ टू फिर से किधर लगेगा भैया, इधर की तरफ ही लगने वाला है, क्योंकि ये नीचे आ रहा है। अब समझो बात को, जैसे मैं एफ टू हटाऊंगा ये ब्लॉक नीचे आएगा, ये ब्लॉक नीचे आएगा तो फ्रिक्शन किस किधर लगेगा, फ्रिक्शन तो इसके मोशन के ऑपोजिट लगेगा ना, यानी जब ये नीचे आएगा तो इस बार फ्रिक्शन, इस केस में फ्रिक्शन ऊपर की तरफ लगेगा, इस केस में फ्रिक्शन ऊपर की तरफ लगेगा। एम जी साइन थीटा को कोई चेंज नहीं कर सकता, वो एम जी साइन थीटा हमेशा इधर ही लगेगा, क्योंकि ये रेस्पॉन्सिबल है इसके नीचे आने के लिए। बात समझ में आ गई। तो एफ टू हमारा ऊपर लगेगा, फ्रिक्शन भी हमारा ऊपर लगेगा, एम जी साइन थीटा नीचे लगेगा। तो ये दोनों फोर्स एक ही डायरेक्शन में है, ये दोनों फोर्स इसको बैलेंस करेंगे। भाई यही तो होता है ना, दो ऑपोजिट डायरेक्शन में वेक्टर होते हैं तो ये तो बैलेंस कंडीशन की बात कर रहे हैं हम, इस पूरे क्वेश्चन में हम बैलेंस कंडीशन की ही बात करते हैं। तो वेक्टर डायरेक्शन में भी देखोगे आप तो इन दोनों का डायरेक्शन सेम है, इसका डायरेक्शन ऑपोजिट है, यानी इन दोनों का एडिशन इसके बराबर होगा, सिंपल सी बात है। तो आपका इक्वेशन क्या बनेगा, F two plus F is equal to M G sine theta, clear है। यानी एफ टू कितना हो जाएगा आपका, M G sine theta minus F, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को, ठीक है। सब कुछ सेम ही है तो मुझे बार बार इनकी वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए। एम जी साइन थीटा की वैल्यू मैं ऑलरेडी निकाल चुका हूँ, वो ट्वेंटी फाइव ही आएगा, और फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू अभी भी two point five root three ही आएगी।
क्लियर है भाई? आपको स्टैटिक लिमिटिंग ये कंडीशन दी जाती और यहाँ पर दो दी जाते तो ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट बन सकता था, मगर अभी ये बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। म्यू आपको एक ही दे रखा है तो वही यूज़ करना है आपको, इसलिए मैंने पहले ही दिया था आपको, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है भैया, F one minus F two, हमें निकालना है F one minus F two. तो ये हो जाएगा twenty five plus two point five root three, minus कर रहे हैं बेटा, तो ये माइनस हुआ ट्वेंटी फाइव और ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा plus two point five root three. पच्चीस से पच्चीस खत्म हो गया, ये दोनों जुड़ जाएंगे भाई, तो two point five root three, two point five root three कितना हो जाएगा, डबल कर दें तो फाइव रूट थ्री हो जाएगा। तो फाइव रूट थ्री कहाँ हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। So the question is, in the given arrangement of a doubly inclined plane, two blocks of mass capital M and small m are placed. The blocks are connected by a light string passing over an ideal pulley as shown. The coefficient of friction between the surface of the plane and the block is 0.25. The value of small m for which m is equal to 10 kg will move down with an acceleration of 2 meter per second square is. G को आपको 10 लेना है, टेन थर्टी सेवन आपका थ्री बाई फोर दे रखा है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका टेन के जी है। आपसे बोला है कि जो कैपिटल एम है ना, ये two metre per second square से नीचे आ रहा है। बेटा रस्सी एक ही है, जब रस्सी एक होती है तो उसमें एक्सेलरेशन भी एक ही होता है और टेंशन भी सेम ही होता है। यानी अगर ये वाला block two metre per second square से नीचे आ रहा होगा तो यही वाला block two metre per second square से ऊपर जा रहा होगा। सिंपल सी बात है ना, रस्सी एक ही है। और इस रस्सी में जो टेंशन टी होगा वो र-, टेंशन इसी रस्सी में भी होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं इसमें। हम पिछले क्वेश्चन में अभी बात करी है, इस पर एक कंपोनेंट आपका एम जी साइन कौन सा लगेगा, साइन थीटा, थीटा कौन सा लिया जाता है, ये वाला लिया जाता है। तो यहाँ पर एम जी साइन तिरपन लगेगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? और इसमें कौन सा लगेगा भैया, इसमें भी लगेगा एम जी साइन थीटा। तो साइन थीटा कौन सा लेंगे इस बार, थर्टी सेवन लेंगे। बात समझ में आएगी नहीं? यहाँ पर नॉर्मल फोर्स भी चेंज हो जाएगा बेटा, क्योंकि फ्रिक्शन है ही सही, क्योंकि म्यू दिया है तो फ्रिक्शन होगा तो नॉर्मल फोर्स की जरूरत पड़ेगी सही। यहाँ होगा एम जी कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा एम जी कॉस फिफ्टी थ्री। और इधर भी नॉर्मल फोर्स ऊपर की तरफ लेने वाला है, उसको कौन बैलेंस करेगा, एम जी कॉस थर्टी सेवन। यहाँ पर फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू भी अलग-अलग होने वाली, क्योंकि मास अलग-अलग है, सिंपल सी बात है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो ये हमारा भी हाल फिलहाल तक फ्री बॉडी डायग्राम चल रहा है। अब ध्यान से देखिए बेटा, जब ये नीचे आएगा, ये ब्लॉक जब नीचे आएगा तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, इसके मोशन के ऑपोजिट। तो जब ये ब्लॉक नीचे आएगा तो फ्रिक्शन लगेगा ऊपर की तरफ, ठीक है। और ये ब्लॉक जब ऊपर जाएगा, ये ब्लॉक जब ऊपर जाएगा तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, नीचे की तरफ। इसमें कोई डाउट नहीं। अब हमें बस इक्वेशन लिखना है और सॉल्व करना है, स्मॉल एम की वैल्यू निकालना है। इक्वेशन कैसे बनाएंगे हम, आपको पता है जो एक्स्ट्रा फोर्स होता है वही एक्सेलरेशन प्रोवाइड कराता है, या फिर आप समझो कि जो bigger, bigger force minus smaller force is equal to mass into acceleration, ऐसा आप बना सकते हो, पुली वगैरह में बनाया होगा आपने। तो भैया जब ये नीचे आ रहा है तो ये वाला फोर्स बिगर होगा, और ये फोर्स इन दोनों फोर्स को भी ओवरकम कर रहा होगा, तभी जाके इसके अंदर एक्सेलरेशन नीचे की तरफ आया है। यानी this force minus this two force is equal to mass into acceleration. बात समझ में आएगी नहीं? तो इस, एक, इसका इक्वेशन क्या बनेगा, M G sine 53 minus tension minus friction is equal to mass into acceleration. Acceleration 2 है, एम की वैल्यू भी दे रखी है, सा-, सारी वैल्यू पुट कर देते हैं, कुछ निकलता है कि यहाँ से, हाँ यहाँ से निकलेगा क्योंकि सब कुछ दे रखा है इसका, तो टेंशन निकल जाएगा यहाँ से। कैपिटल एम भी 10 है तो जी की वैल्यू भी 10 है, तो 10 और 10 हो जाएगा 100। साइन 53, तो बेटा ये बेसिक एंगल होते हैं 53 और, अ, 37 डिग्री वाले, ये आपको नॉर्मली याद रहना ही चाहिए। तो मैं एक यहाँ पर बना देता हूँ, छोटी सी जगह है अपने पास। अगर ये, ये साइड 5 है, ये साइड 3 है, तो ये एंगल हो जाएगा 53। ये एंगल 90 डिग्री होता है तो ये वाला एंगल कितना बच जाएगा बेटा 37, ठीक है। तो ये वाली साइड कितनी हो जाएगी 4, क्योंकि ट्रायंगल के तीनों एंगल का एडिशन कितना होता है 180 होता है ना। अब मुझे साइन 53 चाहिए तो 53 वाला ये वाला एंगल लेंगे, तो 53 और 90 जिस साइड पर होते हैं वो होता है बेस, यानी ये इस बार बेस का काम करेगा, ये हो जाएगा परपेंडिकुलर, और जो सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है वो होती है हाइपोटेनस। तो साइन थीटा क्या होता है परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, यानी कितना हो जाएगा 4 डिवाइड बाई 5। कॉस 53 की वैल्यू भी जरूरत पड़ने वाली ही है, जैसे जरूरत तो सभी की पड़ेगी, तो कॉस 53 भी लिख लेते हैं। तो कॉस 53 कितना हो जाएगा बेटा आपका, इस बार होगा बेस बाई हाइपोटेनस, यानी 3 डिवाइड बाई 5। साइन 37 की वैल्यू भी निकाल लेते हैं, साइन 37 कितना हो जाएगा बेटा, साइन 37 होता है बेटा आपका परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, यानी हो जाएगा 3 डिवाइड बाई 5, और कॉस 37 कितना हो जाएगा इस बार 4 डिवाइड बाई 5, है ना, सब पता चल जाएगा आपको। वैल्यू रख देते हैं 100, साइन 53 ये हो जाएगा आपका 4 divide by 5 minus tension minus friction होता है म्यू एन, म्यू कितना है बेटा 0.25, नॉर्मल फोर्स कितना होगा इस केस में एम जी कॉस तिरपन, एम जी कितना है बेटा 100, कॉस 53 कितना हो जाएगा बेटा आपका 3 divide by 5 is equal to mass 10 है तो 10 इंटू 2 कितना हो गया 20, 5 से 100 गया बेटा 20 टाइम्स, 20 इंटू 4 कितना हो गया 80, माइनस ये पॉइंट हटा तो नीचे दो जीरो आ जाएंगे, ये दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया, 5 से 25 गया 5 बार, 5 थ्री जा कितना हो जाएगा 15, तो minus tension minus 15 is equal to 20। तो बेटा टेंशन निकाल लेते हैं यहाँ से, इसको उधर लेके जाओ, इसको उधर लेके आओ, तो 80 माइनस 80 माइनस 15 कितना हो जाएगा आपका, 80 माइनस 15 कितना हो जाएगा 65, 65 माइनस 20 इज इक्वल टू टी, यानी टेंशन कितना हो गया आपका 45 न्यूटन। टेंशन कितना हो गया आपका 45 न्यूटन। इसी को हम अगले वाले सीन में यूज करेंगे, ठीक है। तो इसको इरेज कर दें, इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं, आप कॉपी कर लीजिए, ठीक है। तो ये इसको हमने यहाँ से हटा दिया, हमें सिर्फ इसी की ज़रूरत थी, वो हम निकाल चुके हैं। दूसरे की बात करते हैं बेटा, तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इस बार, अ, जो बिगर फोर्स होता है उधर की, उधर की तरफ ही आपका ब्लॉक एक्सलेट करेगा, तो ये वाला टेंशन फोर्स इस बार बड़ा होगा, तो टेंशन में से ये दोनों फोर्स घटा दें तो मास इंटू एक्सेलरेशन आ जाएगा, सिंपल सी बात है। तो T minus M G sine thirty seven, तो M G sine thirty seven minus friction is equal to M into two. Clear? Tension कितना निकाला भैया हमने, 45 माइनस स्मॉल एम तो निकालना ही है, जी की वैल्यू 10 हो जाएगी, साइन 37 हमने ऑलरेडी निकाल दिया था, जरूरत पड़ने वाली थी सही, three by five. Friction mu, mu कितना है 0.25, नॉर्मल फोर्स इस बार कितना आएगा एम जी कॉस 37, तो एम जी कॉस 37 कितना हो जाएगा बेटा four by five is equal to कितना टू एम। ठीक है, बस एम ही निकालना है, वही बचा है, सॉल्व करना है बस, काम खत्म। तो 45 माइनस 5 से 10 गया 2 टाइम्स, तो ये हो जाएगा six M is equal to point हटाया तो नीचे डबल जीरो, ये एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, और 5 से 25 जाएगा 5 टाइम्स, ये 5 से 10 गया 2 टाइम्स, ये 2 से 4 गया 2 टाइम्स, कितना बचा टू एम, तो माइनस टू एम और उधर कितना है टू एम, ये टू एम से टू एम मत उड़ा देना, ये जुड़ेगा भाई। तो सबको उधर लेके जाओ, तो इधर बचा सिर्फ सिर्फ forty five is equal to two M, ये माइनस टू एम हो जाएगा आपका प्लस टू एम, और ये माइनस भी हो जाएगा आपका प्लस सिक्स एम, तो दो और चार छः कितना हो जाएगा टेन एम, यानी forty five is equal to ten M, तो एम की वैल्यू हो जाएगी forty five divide by ten, तो forty five divide by ten कितना हो जाएगा आपका फोर पॉइंट फाइव के जी, तो फोर पॉइंट फाइव के जी कहाँ जाएगा बेटा अपना ऑप्शन नंबर बी में। ठीक है, so the question is a coin is placed on a disc, the coefficient of friction between the coin and the disc is mu. If the distance of the coin from the center of the disc is r, the maximum angular velocity which can be given to the disc so that the coin does not slip away. ठीक है, तो भैया इसके दो डायग्राम बनाऊंगा मैं, एक तो अपना साइड व्यू और दूसरा अपना टॉप व्यू। टॉप व्यू से ही आपको अच्छे समझ में आएगा। ठीक है, समझो बात को भैया, ये कोई डिस्क है, ये कोई डिस्क है, तो ये भैया अपने एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से घूम रही है, ये ओमेगा ही निकालना है हमें। ठीक है, इससे आर डिस्टेंस दूर एक कॉइन रखा हुआ है, इससे आर डिस्टेंस दूर एक कॉइन रखा हुआ है। अब ये घूम रहा है तो हमसे पूछा है कि ओमेगा की वैल्यू क्या होगी कि ये जो कॉइन है इससे गिर ना जाए। समझ रहे हो बात को? अब समझिए मेरी बात को, जब ये ऐसे मोशन कर रहा है, जब हॉरिजॉन्टल, इसको क्या बोलेंगे, हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन। जब कोई ऑब्जेक्ट हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन करेगा तो उस पर एक फोर्स फील होता है, तो वो फोर्स किधर की तरफ होगा, पहले उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके फ्रेम में जाना पड़ेगा। तो इस कॉइन के ऊपर आप बैठ जाइए, तो आपको फोर्स किधर की तरफ फील होगा बेटा, बाहर की तरफ। उसको बोलेंगे हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। कौन सा? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो बेटा ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ ले जाना चाहेगा कॉइन को। हमसे बोला है हमें ओमेगा उतना ही रखना है कि कॉइन स्लिप अवे ना करे। तो बेटा इसका जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे रखा है वो म्यू दे रखा है। तो बेटा अगर ये सेंट्रीपिटल फोर्स से कॉइन उधर जाना चाहता है तो इसको इधर कौन खींचेगा, फ्रिक्शन फोर्स। म्यू इसलिए तो दिया है। यानी अगर मैं लिमिटिंग कंडीशन की बात करूं, अगर ये फ्रिक्शन फोर्स सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बराबर हो जाए तो ये कॉइन नहीं गिरेगा, सिंपल सी बात है। तो लिमिटिंग की बात कर रहे हैं बेटा, एज कंडीशन की, इसको बोलते हैं एज कंडीशन। तो फ्रिक्शन फोर्स जो है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बराबर होना चाहिए। मुझे ओमेगा ही बोला, ओमेगा निकालना है तो ओमेगा के फॉर्म में ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यूज करूंगा। तो फ्रिक्शन फोर्स हो जाएगा बेटा आपका म्यू एन और ये हो जाएगा एम ओमेगा स्क्वायर आर, ठीक है। नॉर्मल फोर्स कितना हो जाएगा बेटा इस पर, इसमें नॉर्मल फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ और ये नीचे लगेगा एम जी, एम जी ही लगने वाला है। इसी का मास लेते हैं भैया ना, इसी का मास लेते हैं, तो उसका मास मान लिया एम है, तो म्यू नहीं दिया, सब कुछ वेरिएबल में ही पूछा है। एन की वैल्यू हो जाएगी एम जी और M omega square R. M से एम खत्म हो गया, हमें ओमेगा ही निकालना है, तो ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा mu g divide by R, तो ओमेगा हो जाएगा बेटा इसका रूट, तो root mu g divide by R कहाँ दे रखा है, ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। So the question is, three blocks A B C are pulled on a horizontal smooth surface by a force of 80 Newton. As shown in figure, the tension T1 and T2 in the strings are respectively. तो सिंपल सी बात है बेटा, एक इस प्रकार का क्वेश्चन है। मान लीजिए यही सारे ब्लॉक्स आपके कैसे होते, वन बाय वन इस प्रकार से जुड़े हुए थे, तो भी ये क्वेश्चन आपका सेम ही होता, ठीक है। तो हम इसको बस सिंपली फ्री बॉडी डायग्राम से यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ईजी क्वेश्चन दिया है क्योंकि आपको फ्रिक्शन के बारे में भी कोई जानकारी नहीं दी गई है। अब ऐसे क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं, सबसे पहले इन ऐसे क्वेश्चंस में हम सबसे पहले एक्सेलरेशन निकालते हैं, ठीक है। तो एक्सेलरेशन क्या होता है बेटा आपका, force divide by net mass, क्योंकि ले दे के ये किससे जुड़े हुए हैं, रस्सी से जुड़े हुए हैं, तो इनको एक ही सिस्टम माना जा सकता है। तो फोर्स है बेटा आपका 80 न्यूटन और टोटल मास हो जाएगा 538 8 2 10, यानी एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा आपका 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये एक्सेलरेशन आपके हर एक, अ, मास का होगा, ठीक है। यानी 5 केजी का एक्सेलरेशन भी 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा, 3 केजी का भी और 2 केजी का भी। तो 5 केजी का फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। ये आपका मास है 5 केजी, इसको टेंशन चाहिए टी वन। सिंपली बात है, इधर कोई फ्रिक्शन है नहीं, तो इसका एक्सेलरेशन कितना है बेटा, 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो टेंशन भी क्या होता है, एक फोर्स होता है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ इसको, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो 5 इंटू एट कितना हो जाएगा बेटा आपका, 40 न्यूटन। अब आप ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में 40 न्यूटन सिर्फ ऑप्शन नंबर ए ही में ही है, यानी यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं सेकंड वाले मास को देखता हूँ तो सेकंड वाले मास का भी फ्री बॉडी डायग्राम बनाया जा सकता है। तो सेकंड वाला मास क्या है बेटा आपका, वो 3 के जी है। तो 3 के जी ऑब्जेक्ट में टेंशन लग रहा है बेटा इधर की तरफ टी टू, मगर आप ध्यान से रखिएगा 3 के जी ऑब्जेक्ट में एक टेंशन टी वन इधर भी लगेगा, है ना, और ये 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से इधर एक्सेलरेट कर रहा है। तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम क्या होगा, मतलब इक्वेशन क्या बनेगा, bigger mass minus smaller mass is equal to mass into acceleration, यानी हो जाएगा T two minus T one is equal to three into eight. तो टी टू कितना हो जाएगा, एट थ्री ट्वेंटी फोर और टी वन, टी वन कितना निकाला था हमने भी फोर्टी, तो फोर्टी प्लस ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर न्यूटन, जो कि वहाँ पर फोर्टी न्यूटन के साथ ही था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा forty newton and sixty four newton. ठीक है। A block of mass small m is placed on a surface having vertical cross section given by y is equal to x square divided by 4. If a coefficient of friction is 0.5, the maximum height above the ground at which block can be placed without slipping is. तो बेटा देखो, जब भी कोई ब्लॉक अगर यहाँ रखा हुआ है तो वो दो चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है, एक तो उसको किस हाइट पर रखा गया है और दूसरा यहाँ पर ये थीटा एंगल कितना है। ठीक है, मान के चलते हैं बेटा ये थीटा एंगल को हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ स्लाइडिंग बोलते हैं या फिर एंगल ऑफ फ्रिक्शन बोलते हैं, है ना। लेट अ सेकेंड, हाँ, तो यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ स्लाइडिंग और एंगल ऑफ फ्रिक्शन बोलते हैं। तो जैसे क्या हुआ भाई कि ये थीटा एंगल हमने मान लिया, अब ये थीटा एंगल मान के चलो थर्टी डिग्री है, तो यानी थर्टी वन, थर्टी डिग्री पर क्या होगा, ये जो ब्लॉक है वो स्लिप ऑफ नहीं होगा, मगर थर्टी वन डिग्री पर ये जो ब्लॉक है वो नीचे स्लिप करने लग जाएगा। सिंपल सी बात है, पहला तो थीटा पर डिपेंड किया, दूसरी डिपेंड करेगा हाइट पर। मान के चलो भाई मैंने इस हाइट पर रखा और इस हाइट पर ये स्लिप ऑफ नहीं हुआ, इसका मतलब इससे थोड़ी ऊपर और हाइट पर रखूंगा तो स्लिप ऑफ हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो दो चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। तो आपसे यही पूछा है कि भैया इसको कितनी हाइट पर रखा जाएगा कि ये स्लिप नहीं होगा। स्लिप नहीं होगा मतलब इक्विलिब्रियम में होगा। भाई स्लिप नहीं हुआ इसका मतलब क्या हुआ, इस पर जितने ही फोर्स लग रहे हैं वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएंगे, तो मोशन भी नहीं होगा। अब इसके ऊपर कितने फोर्स लग रहे हैं, तो सिंपल सी बात है भैया, ये आपको नॉर्मली पता ही होना चाहिए, क्लास नोट्स में भी लिखवाते हैं। इसका एक, एक नीचे के टर्म तरफ लगेगा एम जी फोर्स। ठीक है, अगर मैं इसको इस प्रकार से ऐसे बनाता हूँ तो बेटा अगर ये एंगल थीटा होता है ना, तो ये एंगल भी आपका थीटा ही होता है। ठीक है, इसको पिछले क्वेश्चन में समझा चुका हूँ। तो इसका एक component M G cos theta इधर आता है और एक component M G sine theta इधर की तरफ आता है। तो एम जी साइन थीटा तो चाहता है कि बेटा ये नीचे चला जाए, नीचे स्लिप ऑफ हो जाए, मगर एम जी कोस थीटा क्या करता है, इसको बनाए रखने के लिए जिम्मेदार है। क्लियर है। अब ये एम जी साइन थीटा की वजह से इधर आ सकता था, मगर क्या कर रहा है भैया, जैसे ये नीचे जाने की कोशिश करेगा फ्रिक्शन फोर्स इधर लगेगा ऑपोजिट डायरेक्शन में। ठीक है, अब ये स्लिप ऑफ नहीं हुआ तो हमें सिर्फ एज कंडीशन लेनी है या इक्विलिब्रियम कंडीशन लेनी है। इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होगी, अगर ये दोनों फोर्स बराबर हो जाए, ये एम जी साइन थीटा और फ्रिक्शन ये दोनों बराबर हो जाएं तो ये स्लिप नहीं होगा, यानी आपका जो एफ हो जाएगा ये एम जी साइन थीटा के बराबर होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर थीटा एंगल निकाल लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि इसका फॉर्मूला आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए, मैं बस यहाँ पर डिराइव कर रहा हूँ आपके लिए। तो बेटा फ्रिक्शन फोर्स होता है म्यू एन, तो यहाँ पर नॉर्मल फोर्स किधर लगेगा, ऊपर की तरफ, क्योंकि सरफेस से परपेंडिकुलर लगता है। तो नॉर्मल फोर्स किसको बैलेंस करेगा बेटा, एम जी कोस थीटा को। तो म्यू और ये हो जाएगा आपका एम जी कॉस थीटा, और ये हो जाएगा आपका M G sine theta. M G से एम जी उड़ा दिए भैया, इस कॉस थीटा को नीचे लेके जाओगे तो sine theta divide by cos theta हो जाएगा आपका tan theta. So tan theta is equal to mu. ये फॉर्मूला आपको पहले से ही याद होना चाहिए था ताकि आप इतना टाइम जो है अपना बचा लेते, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब टेन थीटा क्या होता है, देखो यहाँ पर अगर ये वाई है, अगर ये डिस्टेंस एक्स ले लूँ मैं, ठीक है, अगर आपको म्यू दे रखा है तो यहाँ से मैं थीटा निकाल सकता हूँ, मगर मुझे थीटा नहीं निकालना, मुझे निकालना है मैक्सिमम हाइट, तो मुझे ये वाई निकालना है, ये वाई कितना हो सकता है। तो बेटा ये थीटा है, अगर मैं इसको एक राइट एंगल ट्रायंगल मानूँ तो ये वाई जो है परपेंडिकुलर की तरह बिहेव करेगा और एक्स जो है बेस की तरह बिहेव करेगा। तो परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस क्या होता है, टेन थीटा, और टेन थीटा हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। तो सबसे बढ़िया बात क्या होगी भैया, इसको मैं एज इट इज दूसरे डायरेक्शन, दूसरे शब्दों में स्लोप बोल सकता हूँ इस ट्रायंगल का। तो टेन थीटा क्या हो जाएगा भैया, टेन थीटा क्या हो जाएगा, D Y by D X. क्यों मैंने स्लोप ही क्यों लिया, क्योंकि यहाँ वाई जो है वो एक्स की टर्म में दिया हुआ है, तो इसका मैं डिफरेंशिएशन कर सकता हूँ आराम से, ठीक है। चलते हैं भैया इसका डिफरेंशिएशन कर लेते हैं फिर। चलिए, तो आपको y is equal to दिया हुआ है x square divide by four, तो इसका d y by d x कितना हो जाएगा भाई, ये कांस्टेंट आगे आ जाएगा और एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, तो ये टू से फोर फिर से कट गया, तो कितना आ गया बेटा ये आपका एक्स डिवाइड बाई टू, ठीक है। तो ये हो गया d y by d x, और d y by d x कितना है बेटा अपना, टेन थीटा है, तो tan theta is equal to कितना हो गया अपना एक्स डिवाइड बाई टू, ठीक है। तो टेन थीटा कितना है मेरा, वही म्यू के बराबर है ना, क्योंकि यहाँ भी हमने निकाला mu is equal to tan theta, तो म्यू की वैल्यू कितनी थी 0.5, तो 0.5 is equal to x divide by two, ये पॉइंट हटा तो नीचे टेन आया, पाँच से टेन गया टू टाइम्स, ये टू से टू खत्म हुआ, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी वन। मगर मुझे एक्स की वैल्यू नहीं निकालनी, मुझे निकालनी वाई की वैल्यू। तो ये जो इक्वेशन है इसमें वापस दोबारा एक्स की वैल्यू डाल दो, तो एक्स की वैल्यू हुई वन, तो वन का स्क्वायर वन ही, और one divide by, sorry it is four, one divide by four, यानी वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी जीरो पॉइंट टू फाइव मीटर। तो पिछले पेज पे चल के देखते हैं हमारे ऑप्शन क्या क्या हैं। अच्छा, one point four metre as it is दिया हुआ है, जीरो पॉइंट टू फाइव लिखने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। So the question is, all surfaces shown in figure are assumed to be frictionless and the pulleys and the strings are light. The acceleration of block of mass two K G is, ठीक है। तो भैया हम जानते हैं ये टू के जी ब्लॉक है, ये आपका फोर के जी ब्लॉक है। तो एज क्लियर हमें पता है कि भैया फोर के जी जो होता है वो टू के जी से भारी होता है, तो हम ये मान के चलते हैं कि फोर के जी वाला ब्लॉक ए एक्सेलरेशन से नीचे आ रहा है, तो क्या टू के जी ब्लॉक भी ए एक्सेलरेशन से इधर जाएगा?
नहीं। क्यों नहीं जाएगा? देखो बेटा, ये ऐसा कंडीशन में तब पॉसिबल है जब मान के चलिए ये एक पुली है, ऐसे हैं, और एक ब्लॉक जो है वो उधर की तरफ है और एक ब्लॉक जो है इधर की तरफ है। अगर ये ए एक्सेलेरेशन से नीचे जा रहा होता है तो फिर ये ए एक्सेलेरेशन से ऊपर जाता है, क्योंकि दोनों में टेंशन क्या होता है बेटा, सेम ही होता है, क्योंकि रस्सी भी एक ही है, इसमें टेंशन टी होगा तो इसमें भी टेंशन टी होगा, मगर यहाँ पर ऐसा नहीं है, दोनों में रस्सी में जो टेंशन है आपका वो सेम नहीं है। कैसे नहीं है भैया? टेंशन आप डिवाइड कर लो। अगर मैं इस रस्सी में टेंशन टी मानता हूँ तो इस रस्सी में भी टेंशन टी ही आएगा, ठीक है। अगर इस रस्सी में टेंशन टी है तो यहाँ पर भी टी ही आएगा और यहाँ पर भी टी ही आएगा। क्लियर है? एक ही रस्सी है। मगर बेटा ये रस्सी तो दूसरी हो गई, इस रस्सी के अंदर जो टेंशन होगा वो इन दोनों टेंशन का एडिशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर टेंशन टू टी आएगा और यहाँ पर भी टेंशन आपका टू टी ही आएगा, ठीक है। क्लियर हुई बात? अब एक शॉर्ट ट्रिक जो है आपको पता होना चाहिए, अगर इसका एक्सेलेरेशन ए माना है तो इसका एक्सेलेरेशन आप ए डैश मान लीजिए, ठीक है। अगर सेम भी हुआ तो ए डैश की वैल्यू वापस ए आ जाएगी। अब आपको एक शॉर्ट ट्रिक पता होना चाहिए कि जो टोटल वर्क डन होता है इस केस में वो जीरो होता है, है ना भाई। फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स क्या है यहाँ टेंशन लग रहा है वो मान के चलते हैं। अगर मैं इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करता हूँ तो टेंशन तो बेटा वही रहेगा, एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वी हो जाएगा, तो T dot V is equal to zero हो गया। एक और बार डिफ्रेंशिएट करें तो ये T dot A is equal to zero हो जाता है, है ना। ये सब वेक्टर क्वांटिटी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर भैया टेंशन और एक्सेलेरेशन सीन, सीन में चल रहा है, तो आप T dot A is equal to zero use करते हैं, ठीक है। अब देखो टी डॉट ए का मतलब क्या हुआ, टी ए कॉस थीटा, समझ में आई बात? डॉट प्रोडक्ट करते हैं कॉस थीटा लगता है। अब यहाँ देखो टेंशन ऊपर है, एक्सेलेरेशन नीचे है, तो टेंशन ऊपर हुआ एक्सेलेरेशन नीचे हुआ, तो दोनों के बीच में एंगल कितना आ जाएगा 180, और कॉस 180 होता है माइनस वन। तो इसका इक्वेशन लिखता हूँ मैं सीधे सीधा, तो ये हो जाएगा two T into A cos 180, ठीक है, प्लस इसमें टेंशन टी ही है और एक्स का एक्सेलेरेशन ए डैश है। अब ये मास के ऊपर डिपेंड नहीं करता है ना, वो टेंशन हट गई अपनी, तो ये हो जाएगा टी। अब टेंशन और एक्सेलेरेशन दोनों सेम डायरेक्शन में, तो एंगल कितना हो गया जीरो, तो T A dash cos zero is equal to कितना हो जाएगा बेटा आपका जीरो हो जाएगा। Cos one eighty minus one, cos zero आपका वन, तो ये हो जाएगा minus two T A is equal to T A dash, sorry it is plus है बीच में यहाँ पर है ना, यहाँ पर प्लस है, इज इक्वल टू जीरो है। तो बेटा इसको उधर लेके जाओ, तो टी ए डैश कितना हो गया आपका, ये हो जाएगा टू टी ए, ये ए से, सॉरी ए की फॉर्म में तो निकालना है, टी से टी खत्म हो गया, तो ए डैश कितना आ गया बेटा आपका टू ए, यानी ये जो एक्सेलेरेशन होगा बेटा आपका ये ट्वाइस ऑफ दिस एक्सेलेरेशन होगा, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को, ठीक है। अब हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ और सिर्फ इसकी इक्वेशन लिखनी है और हमारा काम हो जाएगा। क्लियर है? तो बस इक्वेशन लिख देते हैं।
इक्वेशन लिखना है हमें दोनों ब्लॉक की। ये फोर के जी वाला ब्लॉक है बेटा, इसका एक्सेलरेशन नीचे आ रहा है और इसका टेंशन ऊपर है, तो जिधर एक्सेलरेशन होता है वो वाला फोर्स बड़ा होता है, तो इसमें एक और फोर्स लगेगा नीचे की तरफ, वो हो जाएगा आपका फोर एम जी। कितना हो जाएगा, sorry it will be four G, है ना, क्योंकि मास ही तो फोर के जी है, तो इस पर फोर्स कितना हो जाएगा फोर जी। अब इस पर टू जी जो है बेटा वो नीचे की तरफ लगता है, इधर की तरफ लगेगा, टू जी यहाँ नीचे की तरफ लगेगा। तो मैं पिछले क्वेश्चन में बताया था आपको, इसके कंपोनेंट होते हैं दो, इधर की तरफ होता है आपका एम जी कॉस थीटा, यानी इधर हो जाएगा आपका टू जी कॉस थर्टी, उससे में कोई मतलब नहीं। इसका इधर की तरफ फोर्स होगा बेटा two G sine thirty, two G sine thirty. अभी कुछ ही दिन हुए हैं पेन टेप से काम किए हुए हैं, तो हैंड राइटिंग और ये डायरेक्शन वगैरह थोड़ा टाइम लगेगा इसको, ठीक है। चलिए, तो फोर के जी वाला ब्लॉक नीचे की तरफ आ रहा है, इसका टेंशन ऊपर की तरफ है और फोर जी फोर्स नीचे की तरफ है, तो फोर जी फोर्स बड़ा हो गया। इक्वेशन लिख देते हैं भैया, bigger force minus smaller force is equal to that mass into acceleration. तो फोर जी फोर्स बड़ा हुआ माइनस टेंशन छोटा हो गया और is equal to mass into acceleration. यहाँ से टू कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा two G minus T is equal to two A. तो ये हो गई आपकी फोर के जी ब्लॉक की इक्वेशन, क्लियर है। अब टू के जी वाले के लिख लेते हैं, तो इसमें एक्सेलरेशन इधर की तरफ है तो इसमें टेंशन फोर्स बड़ा हो जाएगा, ये वाला फोर्स छोटा हो जाएगा। So T minus two G sine thirty is equal to two into A dash, है ना, तो टू इंटू टू ए लिख देते हैं क्योंकि हम उस ए डैश की वैल्यू निकाल चुके हैं। तो ये हो जाएगा टी माइनस साइन थर्टी होता है बेटा वन बाई टू, तो ये जो वन बाई टू आएगा उस टू से ये टी उड़ा दिया हमने सिंपली, तो T minus G is equal to कितना हो जाएगा आपका फोर ए, ठीक है। मुझे ए की वैल्यू ही निकालना है, है ना, तो मुझे अगर ए मिल जाएगा तो उसको डबल कर दूंगा तो टू के जी वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन मिल जाएगा, सिंपल सी बात है। तो मुझे टी हटाना पड़ेगा, तो बेटा यहाँ पर माइनस टी है, यहाँ पर प्लस टी है। अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दूँ तो दोनों इक्वेशन को जोड़ेंगे तो ये two G minus T plus T minus G, तो ये टी से टी खत्म हो जाएगा, टू जी माइनस जी हो जाएगा आपका जी, और two A plus four A हो जाएगा आपका सिक्स ए। तो ए की वैल्यू कितनी होगी बेटा आपकी, जी डिवाइड बाई सिक्स। अगर ए की वैल्यू जी डिवाइड बाई सिक्स है तो टू ए कितना हो जाएगा, two into G divide by six, तो टू से सिक्स गया थ्री टाइम्स, तो ये हो जाएगा आपका जी डिवाइड बाई थ्री, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। So the question is, a stone of mass 900 gram is tied to a string and moved in a vertical circle of radius 1 meter, making 10 RPM. The tension in the string when the stone is at the lowest point. तो आपको इस लोएस्ट पॉइंट आपका बेटा ये वाला होता है, तो इस लोएस्ट पॉइंट पे आपको क्या करना है, टेंशन निकालना है, क्लियर है। अब देखिए बात, अ, जो आपके सर्कुलर मोशन होते हैं बेटा आपको दो टाइप के होते हैं। एक तो होता है आपका हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन, जिसमें ऑब्जेक्ट आपका ऐसे घूमता है, ठीक है, जैसे आपका फैन, ठीक है, जब आप फैन देखोगे तो फैन इस प्रकार से घूम रहा होगा, तो उसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन, ठीक है।
इसमें क्या होता है कि भाई जैसे मान लीजिए रस्सी से मैंने कोई पत्थर को इस प्रकार से मैं घुमा रहा हूँ हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन में, तो पत्थर कहीं भी हो, आपका स्टोन कहीं भी हो, हर पॉइंट पर एम जी जो है वो नीचे की तरफ लगता है, एम जी जो है वो नीचे की तरफ लगता है। तो ये एम जी जो है इसमें लिया ही नहीं जाता, तो टेंशन सेंटर की तरफ होता है और टेंशन अगर आप पत्थर पे यहाँ बैठ जाएंगे तो आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ लगता है। तो इस केस में आप T is equal to F C करते हैं और आपका काम निकल जाता है। मगर वर्टिकल सर्कुलर मोशन में क्या होता है बेटा, वर्टिकल सर्कुलर मोशन में आपका ऐसे मोशन करता है जैसे आपका कूलर का पंखा है ना, तो कूलर के पंखे को देखोगे आप तो कूलर का पंखा ऐसे मोशन करता है, तो उसको बोलते हैं वर्टिकल सर्कुलर मोशन। इसमें क्या होता है भाई, जैसे मान लीजिए यहाँ आपका आपका स्टोन है तो एम जी फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, यहाँ आपका स्टोन है तो एम जी फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, यहाँ है तो वो भी नीचे की तरफ लगेगा और यहाँ है तो नीचे की तरफ लगेगा। तो इसको बोलते हैं मिड पॉइंट। तो टेंशन हुआ सेंटर की तरफ, एम जी नीचे हो जाएगा और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ होगा। यहाँ पर बैठेंगे तो इधर की बात करेंगे तो टेंशन होगा सेंटर की तरफ, एम जी भी नीचे ही होगा और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ होगा, तो नई इक्वेशन बनेगी। यानी इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर टेंशन की अलग-अलग इक्वेशन बनती है। यहाँ पर देखूंगा मैं तो रस्सी तो होगी सेंटर की तरफ, यानी टेंशन लगेगा सेंटर की तरफ, एम जी लगेगा नीचे और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी बाहर की तरफ लगेगा। तो यहाँ पर ये जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का डायरेक्शन है इसमें बच्चे दूसरी बार गलती करते हैं, ठीक है। मैं आराम आराम से आपको सारी चीज़ समझाऊंगा ताकि आप फ्यूचर में ऐसी गलती ना करें। देखिए जब आप यहाँ पर हैं, लोएस्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं, तो रस्सी कुछ इस प्रकार से होगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो टेंशन किधर लगेगा भैया, वो तो सेंटर की तरफ लगेगा, एम जी फोर्स लगेगा नीचे की तरफ। अब एक जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, वो कब लगेगा, जैसे आप बाहर खड़े हैं तो आप सेंट्रीपिटल फोर्स लगाएंगे सेंटर की तरफ और यही आपका सीन गलत हो जाएगा। अगर आप, बता ही देता हूँ मैं आपको, अगर आप बाहर खड़े हैं तो आप सेंट्रीपिटल फोर्स देखते हैं सेंटर की तरफ, तो आप क्या लिखेंगे क्वेश्चन यहाँ, T plus F C is equal to M G. ये आपने किया, आपका आंसर गलत हो जाएगा बिल्कुल जी, अ, फोर की जगह माइनस फाइव हो जाएंगे। ऐसे क्वेश्चन में क्या करें आप बेटा, आप खुद यहाँ पर आके बैठ जाएं। जब आप खुद यहाँ पर आके बैठेंगे और आपको कोई सर्कुलर मोशन करवाएगा तो सिंपल सी बात है बेटा, आपको फोर्स बाहर की तरफ फील होगा, यानी ये होगा आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्लियर है? तो ये जो टेंशन है ये इन दोनों फोर्स के एडिशन के बराबर होगा, यानी T will be equal to M G plus F C. Clear हुई कि नहीं बात? अब एफ सी के दो फॉर्मूले होते हैं, है ना, एक होता है आपका M V square divide by R, एक होता है M R square omega. Simple सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, तो इसमें देखो भैया यहाँ पर टेन आर पी एम है। आर पी एम का मतलब होता है रोटेशन पर मिनट, आर पी एम का मतलब होता है rotation per minute, sorry it is M R omega square होता है ये, है ना, ठीक है। थोड़ा सा मिसकम्युनिकेशन हो गया था। चलिए, तो यहाँ पर टेन आर पी एम होता है, तो आरपीएम का मतलब है रोटेशन पर मिनट। अब एक रोटेशन में, एक रोटेशन कब होगा, जब ये ऑब्जेक्ट यहाँ से चलेगा और ये वापस घूम के यहीं आ जाएगा, तो इसको बोलते हैं एक रोटेशन, ठीक है। तो एक रोटेशन में कितना एंगल लेता है बेटा ये, 360 डिग्री। मगर ओमेगा का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है रेडियन पर सेकेंड। क्या होता है, रेडियन पर सेकेंड। तो एक रोटेशन में कितना एंगल लिया इसने, 360 डिग्री। 360 डिग्री को रेडियन में क्या लिखेंगे हम, 2 पाई रेडियन। क्लियर है। और पर मिनट, मिनट का मतलब उसको में कितने सेकंड होते हैं एक मिनट में, 60 सेकंड। क्लियर है। तो ये हुआ कब, जब एक रोटेशन लिया। ये कब हुआ, जब एक रोटेशन लिया। यहाँ ओमेगा कितना रखा है, 10 आरपीएम। तो ये जो है ये सिंगल एक रोटेशन का था, कंप्लीट ओमेगा आ जाएगा 10 आरपीएम। और आरपीएम मैंने बताया 2 पाई डिवाइड बाई 60 रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो खत्म हो गया, ये हो जाएगा ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी आपकी पाई डिवाइड बाई 3। तो ये भी ध्यान रखें आप। तो बाकी सारी चीज़ें मैं इरेज कर देता हूँ, उसकी हमें अब कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हमें जिस जिसकी ज़रूरत है बस हमें उसको यहीं रखना है। ओमेगा की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, ये चीज़ भी हटा देते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर सारी वैल्यू रख दो भैया आप। तो T is equal to M G, mass दे रखा है आपको 900 ग्राम, तो 900 को भी बेटा के जी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो 900 डिवाइड बाई 1000, और जी की जगह आपको, सॉरी जी की जगह 9.8 लेना है आपको ना, यहाँ अपन टाइम लिखने वाले थे, 9.8 लेना है। क्लियर हुआ। प्लस एम, वापिस एम आ गया बेटा, तो 900 डिवाइड बाई 1000 कर लेंगे। आर की वैल्यू 1 ही है तो लिखने की जरूरत नहीं है ना, आर की वैल्यू 1 ही है। और ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा पाई स्क्वायर डिवाइड बाई 3 का स्क्वायर 9 हो जाएगा। तो ये दो जीरो से दो जीरो ख़त्म करो, ये 9 से इस 9 को उड़ा दो, ठीक है। यहाँ पर भी दो जीरो से दो जीरो ख़त्म करो और ये पॉइंट हटा देंगे तो एक जीरो और आ जाएगा। तो नाइन इंटू नाइन्टी एट कर लीजिए आप, नाइन इंटू नाइन्टी एट आपका हो जाता है एट एटी टू, है ना। नाइन इंटू नाइन्टी एट आप करेंगे तो एट एटी टू आएगा, उसमें डिवाइड बाई हंड्रेड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 8.82, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं पहली बार नहीं कर रहा हूँ इसलिए मुझे पूरा कैलकुलेशन पता है, ठीक है। और यहाँ पर पाई स्क्वायर की जगह हमें लिखना है 9.8, तो 9.8 डिवाइड बाई 10, 9.8 डिवाइड बाई 10 करूँगा तो ये पॉइंट एक कदम आगे आ जाएगा, यानी हो जाएगा 0.98, ठीक है। तो 2 और 8 हो जाएगा आपका 10, यहाँ पर 1 हुआ, 9 और 1 10, 10 और 8 18, 8 1, तो ये हो जाएगा आपका 9.80 न्यूटन, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। So the question is, a particle is moving in a circle of radius 50 centimeter in such a way that at any instant the normal and tangential components of its acceleration are equal. If its speed at t is equal to 0 is 4 meter per second, the time taken to complete first revolution will be itna. Find the value of alpha. तो ये क्वेश्चन मैं दोबारा करा रहा हूँ भाई, वैसे ही सॉल्व कराएंगे जैसे पहले करवाया था। आपको बोला है कि टेंजेंशियल कंपोनेंट और उसके नॉर्मल जो कंपोनेंट है एक्सेलरेशन का वो बराबर है, यानी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, अ, एक सेकेंड, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, इसके नॉर्मल कंपोनेंट कितना होगा बेटा, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। ये दोनों आपको बराबर दिए गए हैं। अब सिंपल सी बात है भैया, दोनों के दो दो फॉर्मूले होते हैं, पहले वो भी देख लेते हैं। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का होता है formula V square divide by R और ओमेगा स्क्वायर आर, और टेंजेंशियल का होता है बेटा आपका D V divide by D T और V D V divide by D X. कौन कौन से वाले फॉर्मूले यूज़ करेंगे? क्वेश्चन में आपको फोर मीटर पर सेकंड दे रखा है, है ना। अगर यहाँ पर रेडियन पर सेकंड दे रखा होता तो ओमेगा वाला यूज़ करते, मीटर पर सेकंड तो लीनियर वेलोसिटी होती, यानी यहाँ पर ओमेगा का काम खत्म हो गया। T is equal to zero पर दे रखा है, यानी जो आपका स्पीड है वो टाइम के ऊपर डिपेंडेंट होना चाहिए, यानी ये तो डिस्प्लेसमेंट के ऊपर है, इसका काम भी खत्म हो गया। यानी आपको simply V square divide by R जो है वो D V divide by D T के बराबर दे रखा है। क्लियर होगी बात? सभी एक जैसे टर्म्स को एक तरफ लेके आते हैं, तो D V divide by V square जो है वो आपका R, sorry D V divide by V square ये हो जाएगा आपका one divide by R D T के बराबर, ठीक है। यहाँ वन है, आर कितना है बेटा आपका फिफ्टी सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा fifty divide by hundred metre, है ना, मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा divide one divide by two. तो बेटा ये वन डिवाइड बाई टू होगा तो टू ऊपर चला जाएगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसकी अभी कोई ज़रूरत नहीं है हमें। चलिए, तो हमें क्या पता है कि जो D V divide by V square है वो हमारा टू डी टी के बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि आर की वैल्यू क्या है वन बाई टू, तो वन यहाँ हो जाएगा, टू ऊपर आ जाएगा। दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देते हैं भाई। T is equal to zero पर स्पीड कितना है उसका फोर मीटर पर सेकंड, क्वेश्चन में दिया हुआ है, और t is equal to T पर स्पीड कितना होगा वो हमें नहीं पता, सिंपल सी बात है। अब one B divide by V square का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो बेटा मैं वन डिवाइड वी स्क्वायर को वी का पावर माइनस टू लिख दूँ, इसका इंटीग्रेशन करूँगा तो minus two plus one divide by minus two plus one हो जाएगा, n minus n plus one divide by n n plus one. तो ये वी का power minus one divide by minus one होगा, इसको मैं minus one divide by V लिख सकता हूँ, है ना। ये जनरली सबको, अ, आई I T के बच्चों को तो रटा हुआ ही होता है। तो इसका minus one divide by V हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका minus one divide by V, limit हो जाएगी आपकी फोर से लेके वी तक, और टू कांस्टेंट है, डी टी का इंटीग्रेशन आपका टी हो जाता है जीरो से लेके टी तक। माइनस को बाहर निकाल लेते हैं, पहले अपर लिमिट तो one by V minus lower limit तो one by four is equal to ये हो जाएगा टू, टी माइनस जीरो आपका टी ही रहेगा। इस माइनस को यहाँ से हटा के मैं यहाँ कर देता हूँ, तो मैं वेलोसिटी का इक्वेशन निकालना चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं वेलोसिटी का इक्वेशन निकालूंगा तो ये माइनस वन बाई फोर इधर आ जाएगा, तो इक्वेशन क्या बनेगा भाई, प्लस माइनस का ध्यान रखना ना, क्वेश्चन का बहुत इसमें फीचर है प्लस माइनस का, तो minus two by minus two T plus one by four, ठीक है, ये चेक कर लेते हैं, यही है ना, हाँ। चलिए भाई, अब हमें जो वेलोसिटी है वो टाइम के रेस्पेक्ट में पता करनी है ना, तो कि तभी उसके बाद फिर दोबारा कोई काम बन सकेगा। तो ये हो जाएगा आपका वन बाई वी, इसका एलसीएम ले लो भैया, इसका एलसीएम कितना आ जाएगा फोर, तो ये हो गया minus eight T plus one, यही हुआ ना। तो v कितना हो जाएगा, इसका उल्टा कर दो तो ये हो जाएगा four divide by one minus eight T. अब वेलोसिटी को क्या लिख सकता हूँ मैं, सिंपली सी बात है बेटा, इसको तो मैं D S divide by D T लिखूँगा, है ना। क्यों लिखूँगा, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है आपको कि भैया टाइम टेकन टू कंप्लीट इतना रेवोल्यूशन, जब वो रेवोल्यूशन कवर करेगा तो डिस्टेंस भी तो कवर करेगा ना, बस इसीलिए। तो D x by D T कितना हो गया आपका, four divide by one minus eight T. अभी क्वेश्चन बहुत बड़ा है भाई ना, थोड़ा टाइम लगेगा इसमें। तो ये हो जाएगा भैया डी एक्स, वो तो अकेला ही है बेचारा, इधर ही रह गया, तो ये जाएगा four divide by one minus eight T D T, दोनों फिर से इंटीग्रेशन कर दो। अब t is equal to zero पर उसका डिस्टेंस कवर्ड कितना था, जीरो ही था ना। एक सेकेंड मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको कैसे हुआ। भाई एक रेवोल्यूशन की बात चल रही है यहाँ पर, है ना। तो जब रेवोल्यूशन शुरू हुआ होगा यहाँ पर तो t is equal to zero था, उसका डिस्टेंस कवर्ड भी कितना था, जीरो ही होगा, चला तो सही नहीं ना। अब t is equal to t time में उसने एक चक्कर लगा लिया, तो t is equal to t time में एक चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर किया उसने, टू पाई आर, है ना। अब टू पाई आर की वैल्यू भी निकाल लो, क्योंकि आर आपको दिया हुआ है, है ना, आर आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है बेटा आपको, फिफ्टी सेंटीमीटर दिया हुआ है, क्वेश्चन में जाके देख सकते हैं। तो इसकी वैल्यू भी निकाल लेते हैं यहीं पर। तो टू पाई आर और आर की वैल्यू है फिफ्टी सेंटीमीटर, तो फिफ्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, ये गया दो बार, ये दो से दो खत्म हो गया, यानी एक रेवोल्यूशन में कितना डिस्टेंस कवर किया इसने, पाई, यानी उसमें टाइम कितना लगा, टी टाइम, और उसने डिस्टेंस कितना कवर किया, पाई। सिंपल सी बात है, क्लियर हुआ। तो dx का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा भैया, x ही होने वाला है, और लिमिट कहाँ से कहाँ तक लगेगी, जीरो से लेके पाई तक। ये फोर कांस्टेंट है बाहर आ गया। अब यहाँ पर सीन क्रिएट होता है नया, वन माइनस एट टी, इसका इंटीग्रेशन क्या बनेगा देखो। तो बेटा जब वन बाई टी के टर्म में कोई आता है ना इंटीग्रेशन के लिए, तो उसका आंसर आता है लॉग टी, ये होता है ना। तो इस पूरे टर्म का भी लॉग ले लेते हैं, है ना, बेसिक है। तो log one minus eight T. दूसरी गलती क्या करते हैं बच्चा, यहीं छोड़ देते हैं बेटा। जो इसका एक और बार इंटीग्रेशन होगा और उसका डिवाइड करते हैं हम, तो वन का तो हो गया जीरो और इसका बचेगा माइनस एट, तो यहाँ पर माइनस एट का हम डिवाइड करते हैं, लिमिट लग जाएगी जीरो से लेके टी तक। ये फोर से एट जाएगा आपका टू टाइम्स, इस माइनस एक्स का अगर मैं लगाऊंगा तो पाई माइनस जीरो ही बनेगा ना, तो पाई माइनस जीरो का मतलब क्या होता है, पाई हुआ ना। इस माइनस टू को इस पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे अगले टाइम में, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका minus two pi is equal to, check कर लेते हैं बेटा एक बार, minus two pi log one minus eight T, ठीक है, log one minus eight T, उसका लिमिट जीरो से लेके टी। अगली गलती बच्चा यही करता है, जैसे हमने डिस्टेंस का किया ना कि पाई माइनस जीरो को हमने डायरेक्ट पाई लिख दिया है ना, यहाँ पर हमने क्या किया, इस पाई माइनस जीरो को हमने पाई लिख दिया सीधा, क्योंकि जीरो तो हम लगाते नहीं कभी डायरेक्ट करने में चक्कर में। यहाँ पर गलती हो जाएगी आपसे, क्योंकि अगर आपने लॉग का टी का लगाया तो ये तो वन माइनस एट टी होना ही होना है, जीरो नहीं लगाया तो गलती हो जाएगी भाई, कि जीरो लगाते टी का जीरो होगा, यहाँ वन तो है, बात समझ में आएगी नहीं, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा माइनस लॉग वन, हाँ वन ही रहेगा, लॉग वन हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। अब log a minus log b, ये आपको बेसिक फॉर्मूले पता होना चाहिए ना, log a minus b, log a minus log b आपका log a divide by b होता है, ठीक है। यहाँ पर चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ log a minus log b आपका log a divide by b होता है, ठीक है, छोटा छोटा लिख दिया मैंने। तो ये हो जाएगा आपका log one minus eight t divide by one, clear हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया, ये log हो गया, तो अगर मैं log a लिखा है इधर इज इक्वल टू एक्स, तो a is equal to e का पावर x हो जाता है, ये वाली चीज़ भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, यहाँ से log हटा दो तो ये हो जाएगा one minus eight t is equal to e का पावर माइनस टू पाई, कोई दिक्कत नहीं। मुझे यहाँ पर टाइम का इक्वेशन चाहिए और वो टाइम का जो इक्वेशन मुझे दिया हुआ है उसको मुझे क्वेश्चन में जो दिया है ना उसके साथ कंपेयर करना है। तो मैं इसको फिर से लिख लेता हूँ, यहाँ पर क्या दिया है आपको one minus eight t is equal to e का पावर माइनस टू पाई, यही है ना, ई का पावर माइनस टू पाई, बहुत बढ़िया। तो इससे थ्रू हम टाइम का इक्वेशन निकाल लेते हैं, तो ये हो जाएगा minus eight t is equal to e का power minus two pi minus one, तो eight t is equal to हो जाएगा बेटा आपका ई का power minus two pi, minus किया हमने, माइनस इधर लेके गए हैं तो ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, और टी जो है आपका वो हो जाएगा one divide by eight one minus e का पावर माइनस टू पाई। ये जो टी है ना, ये इक्वेशन में शुरू का, शुरुआत का जो क्वेश्चन है वो दे रखा है आपको one by alpha, one by alpha time taken है ना, वन बाई अल्फा ई का पावर माइनस टू पाई, तो इसको हम यहाँ रखेंगे अब, ठीक है। तो कुछ चीज़ें हटा देते हैं यहाँ से ताकि यहीं पर सॉल्व हो जाए, अगला पेज की ज़रूरत ना पड़े, है ना, ताकि इक्वेशन में यही है ना फिर। तो टी की जगह लिखना है बेटा हमें वन बाई अल्फा ब्रैकेट में वन माइनस ई का पावर माइनस टू पाई, तो ये हो जाएगा आपका one by eight one minus e का पावर माइनस टू पाई। बेटा ये पूरा टर्म तो एज इट इज़ खत्म हो गया, तो one by alpha is equal to one by eight है, तो अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी एट, ठीक। So the question is given below are two statements, आपको दोनों स्टेटमेंट दिए हैं, आपको ये चार ऑप्शन में से एक चूज करना है। तो एक एक करके स्टेटमेंट पढ़ते हैं। The limiting force of static friction depends on area of contact and independent of material. तो बेटा ये सरासर झूठ बात है, है ना, कि एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर डिपेंड करता है। कैसे भाई, ये पुरानी पुरानी थ्योरी है फ्रिक्शन के ना। जैसे अगर मैं बात करूँ कि अगर मैंने कोई गाड़ी ली है, अगर मैं उस गाड़ी के चारों पहिए हटा दूँ, अब इस गाड़ी को घसीटने में ज़्यादा फोर्स लगेगा, सिंपल सी बात है। अगर मैं गाड़ी के चारों पहिए लगा देता हूँ, अब मुझे ज़्यादा खींचने में इसको ज़्यादा फोर्स नहीं लगेगा। तो उन्होंने बात कही थी कि भैया पहले जब पहिए नहीं थे तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट ज़्यादा था, तो फोर्स भी ज़्यादा लग रहा था। अब एरिया ऑफ पहिए लगाने पर एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट कम हो गया, यानी अब फोर्स भी कम हो गया। तो ये पुरानी थ्योरी थी बेटा, जो कि झूठ साबित हो चुकी है। तो ये एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। तो पहला सेकंड स्टेट, पहला स्टेटमेंट जो है आपका इनकरेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट आपको ऑप्शन नंबर बी में ही दे रखा है। अच्छा, यहाँ पर भी दे रखा है, सी में भी दे रखा है। तो आपको चेक करना पड़ेगा कि दूसरा स्टेटमेंट भी आपका करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो दूसरा स्टेटमेंट में दे रखा है the limiting force of kinetic friction is independent of area of contact. हाँ बेटा, ये बिल्कुल सही सही बात है, इसमें एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट के ऊपर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता है। And depends on material. Material की बात करें यानी म्यू की बात कर रहा है, सिंपल सी बात है। अच्छा, यहाँ पर सरफेस के ऊपर भी डिपेंड करता है, जैसे आपका सरफेस वेट हुआ तो फ्रिक्शन कम हो जाएगा, है ना, और सूखा हुआ तो फ्रिक्शन बढ़ जाएगा, अगर वो रफ हुआ तो फ्रिक्शन बढ़ जाएगा, स्मूथ हुआ तो फिर से फ्रिक्शन घट जाएगा। यही बात हो रही है यहाँ पर। तो बेटा एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट पर डिपेंड नहीं करता है, सरफेस ऑफ मटेरियल पर डिपेंड करता है। तो ये बात बिल्कुल सत्य है। तो सेकंड स्टेटमेंट इज करेक्ट, ठीक है, मगर फर्स्ट स्टेटमेंट जो है बिल्कुल आपका झूठ है, ठीक है, फॉल्स है।